आरआरबी में अगर आरपीएफ के आप जो है वो एसआई की फॉर्म फिलअप कर रहे हो और उसमें अगर आप OBC category से बिलोंग करते हो तो आपको जो है वो 27 परसेंट reservation का बेनिफिट मिल सकता है, लेकिन उसके लिए आपको जो है वो अपना सर्टिफिकेट प्रोड्यूस करना पड़ेगा। तो आपको जो सर्टिफिकेट है वो 14 मई से पहले बना होना चाहिए और आपका जो सर्टिफिकेट है वो ये फॉर्मेट दिया गया हुआ है, इस फॉर्मेट के बेसिस पे ही आपका सर्टिफिकेट बना होगा। तो जानेंगे इस वीडियो में पूरी जानकारी कि कैसे सर्टिफिकेट बनाना है और कहाँ से जो है कब तक आपका सर्टिफिकेट वैलिड होना चाहिए और भी बहुत कुछ। तो watch this video till end ताकि आपकी जो भी क्वेरी है वो सारी क्लियर हो जाए। तो देखो ये जो है वो नोटिफिकेशन आपको ऑफिशियल वेबसाइट पे मिल जाएगी और यहाँ पे जो है वो आ, मैं closing date की बात करूँ, मीन्स आपका जो last date of form filling है वो है फोर्टीन मई 2024। मीन्स आपका जो सर्टिफिकेट है वो फोर्टीन मई से पहले बन जाना चाहिए। ऐसा इसलिए क्योंकि जो OBC NCL होती है वो इनकम के बेसिस पे बनती है, तो इसलिए जो है वो आपका सर्टिफिकेट फर्स्ट अप्रैल 2024 के बाद बना रहेगा तो आपको कोई भी इशू नहीं होगी। लेकिन अगर आपका सर्टिफिकेट फर्स्ट अप्रैल 2024 के पहले बना हुआ है तो आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय हो सकता है थोड़ी प्रॉब्लम हो, लेकिन आप अगर सेफ साइड पे रहना चाहते हो तो आप एक न्यू फाइनेंशियल ईयर वाला सर्टिफिकेट बनवा लेना। किसी कारणवश अगर आप सर्टिफिकेट आपका थोड़ा पुराना है, मतलब एक साल या दो साल पहले का है, तो भी जो है वो चल सकता है, लेकिन हो सकता है कि आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय अगर बोला जाए कि नहीं आप 2024 2025 वाला जो सेशन है उसका ही सर्टिफिकेट प्रोवाइड करो, तो उस केस में आपको प्रॉब्लम हो जाएगी। और रही बात की फॉर्मेट की, तो इसके रिगार्डिंग में भी मैं, मैं अभी बात करूंगा। तो पहले तो ये बात हो गई कि आपको सर्टिफिकेट कब से कब से कब तक का बना होना चाहिए। अब कितना के पहले का सर्टिफिकेट अगर आपका है तो वो नहीं चलेगा। तो अगर आपका सर्टिफिकेट 2022 से पहले का है तो आपका सर्टिफिकेट एकदम नहीं चलने वाला है। मीन्स अगर आपके पास सर्टिफिकेट 2022 से पहले है तो वो आपका सर्टिफिकेट नहीं चलेगा। तो अगर आपका सर्टिफिकेट एक अप्रैल 2024 के बाद बना हुआ है और चौदह पाँच दो हज़ार चौबीस के बीच का है तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में। वहीं अगर बात करते हैं कि reservation की, तो इसके लिए जो है वो आप ये देखोगे तो यहाँ पे क्लियरली मेंशन है, ये जो फाइव नंबर पॉइंट है इसमें भी क्लियरली मेंशन किया गया हुआ है। और साथ ही आपको जो है वो एक डिक्लेरेशन फॉर्म भी अपने साथ फिल करके देना होगा। जैसे यहाँ पे आप देखोगे जो एनेक्सर टू है ये तो OBC NCL की फॉर्मेट है सर्टिफिकेट की, और एक टू ए है तो ये जो है वो self declaration by OBC NCL candidate है। तो इसमें आपको अपना बस नेम फिल करना है, अपना एड्रेस फिल करना है, और उसके बाद आपको जो है वो बिलोंग I belong to अपना जिस भी आप कास्ट से बिलोंग करते हो वो कास्ट बिलोंग करता है मीन्स जो है वो फिल करना है। और फिर आपको यहाँ पे अपना सिग्नेचर करना है, अपना नेम लिखना है और आरआरबी का रोल नंबर लिखना है, और जिस भी आपका ये प्लेस में कौन सा प्लेस होगा, तो जो आपका परमानेंट एड्रेस का डिस्ट्रिक्ट है उस प्लेस का आप नाम लिख देना, और जिस डेट को मीन्स आप फॉर्म फिलअप कर रहे हो वो डेट यहाँ पे मेंशन कर देना। तो ये सभी चीज़ें ही जो है वो आपको ये एनेक्सर टू में self declaration by OBC NCL candidate में फिल करके रखना है। अब वही अगर बात करते हैं कि देखो यहाँ पे जो है वो सर्टिफिकेट कैसे बनवाना है उसके रिगार्डिंग भी मैं बात करूंगा। लेकिन मैं आपको एक कुछ और भी चीज़ बता दूं कि अगर आप जो है वो तैयारी कर रहे हो तो आप Acharya Prashant की वीडियोज़ देख सकते हो। यूट्यूब पे आप सर्च करना Acharya Prashant on Students, और उनकी काफ़ी अच्छी वीडियोज़ हैं जो कि एक स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही हेल्पफुल रहेंगी। तो आप जो है वो इनसे वीडियो देखोगे तो और आपको मीन्स काफ़ी अच्छी लगेंगी, और कैरियर के रिलेटेड भी अगर आपकी कुछ इशूज़ होती हैं तो इनसे आप क्वेश्चंस भी कर सकते हो। सो I hope कि आपके जो है आप जो है वो इनके वीडियोज़ देखोगे और इससे हेल्प लोगे। अब आते हैं हमारे बैक टू डिस्कशन पे। तो देखो यहाँ पे जो है वो अगर सर्टिफिकेट बनवाने की बात करें तो देखो ये जो फॉर्मेट है एक पेज का सर्टिफिकेट का फॉर्मेट होता है, और ये ज़रूरी नहीं है कि इंग्लिश में हो या हिंदी में हो। अगर आपका हिंदी में सर्टिफिकेट है तब भी चल जाएगा, लेकिन अगर इंग्लिश हिंदी को छोड़ के किसी अदर लैंग्वेज में है तो आपको बाद में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय प्रॉब्लम हो सकती है। तो बेटर यही होगा कि आप जो है वो कोशिश करो कि आपका सर्टिफिकेट इंग्लिश में बना हुआ हो। और ये जो है वो सर्टिफिकेट आपको अगर कुछ भी नहीं मालूम है कि कैसे बनना है या फिर कहाँ से बनवाना है, तो उसके रिगार्डिंग मैंने बहुत ही डिटेल वीडियो बना दी है, जिसका लिंक आपको इस इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो वहाँ से आप उस वीडियो को देख लेना, आपको सारी बातें समझ में आ जाएंगी। और एक बात और मैं बता दूँ कि आप जो है वो अगर क्रीमी लेयर में लाई करोगे तो आपको जो है वो reservation नहीं मिलेगी। क्रीमी लेयर क्या होता है, आपकी फैमिली की इनकम अगर 8 लाख से ज़्यादा है तो आपको reservation का बेनिफिट नहीं मिलेगा। तो इसलिए आपको नॉन क्रीमी लेयर में रहोगे तभी जो है वो reservation का बेनिफिट मिलता है। सो I hope कि मैक्सिमम जो क्वेरी हो सकती थी मैंने इस वीडियो में लेने की कोशिश की है। फिर भी अगर आपको लगता है कि कुछ पॉइंट्स मैंने मिस कर दिए हैं तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स वाला एक वीडियो देख लेना और OBC के रिगार्डिंग, और दोनों वीडियो के बाद भी अगर कोई क्वेरी हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना। बात करते हैं अब जो है वो आरपीएफ की मॉक टेस्ट की। तो देखो यहाँ पे जो है वो आपको enough number of mock test देखने को मिल जाता है। अराउंड जो है वो 2 लाख स्टूडेंट्स यहाँ पे तैयारी कर रहे हैं करंटली। तो टेस्टबुक ऐप से आप अपनी तैयारी कर सकते हो। इसमें जो है वो अराउंड 668 टोटल मॉक टेस्ट आपको देखने को मिलता है। और वहीं अगर मैं बात करूँ तो देखो यहाँ पे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी आपको अराउंड 320 Railway के PYQs मिलते हैं, और स्पेसिफिकली SI के लिए 20 PYQ और उसके सॉल्यूशंस आप जो है वो अटैम्प्ट कर सकते हो। तो आपके लिए बहुत ही गोल्डन अपॉर्चुनिटी है कि आप जो है वो टेक्स्ट बुक से अपनी तैयारी भी साइमल्टेनियसली शुरू कर दो। अब इसमें अगर बात करते हैं कि अगर आप इसका प्रीमियम सब्सक्रिप्शन लेते हो तो उसकी प्राइसिंग की, तो देखो इसकी प्राइसिंग जो है वो वन ईयर के लिए 499 रहती है और टू ईयर के लिए 649। लेकिन मैं आपको एक कूपन कोड दे दूंगा JBYY16। इस कूपन कोड को आप अप्लाई कर दोगे JBYY16 तो आपको जो है वो फ्लैट 10 टू 20% का डिस्काउंट देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे आपको जो है वो, वो अप्लाई कूपन वाले ऑप्शन में जाना है और कूपन कोड अप्लाई कर दोगे तो आपको डिस्काउंट मिल जाएगी। लेकिन ध्यान रखना कि आप जो है वो new email and mobile number से जो है वो लॉगिन करना, या फिर आप एक बार अप्लाई करके देखना और ये आपको 10 टू 20% डिस्काउंट मिल जाएगी। और और भी बता दूं कि अगर आप SI के अलावा और भी किसी एग्जामिनेशंस की तैयारी कर रहे हो, SSC, बैंकिंग या फिर किसी भी एग्जामिनेशंस की, तो उनकी भी तैयारी के लिए जो है वो आप मॉक टेस्ट यहाँ से लगा सकते हो, और वो भी सेम प्राइस में।